वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। कनिष्ठ सहायक की मुख्य परीक्षा 27 आठ 2023 को होगी। ऑफिशियल ये डेट आ चुकी है यूपी ट्रिपल एस के द्वारा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था 27 जुलाई 2023 को। सत्ताईस आठ दो हज़ार तेईस को होने वाली परीक्षा के लिए हमने अपना पेड बैच शुरू किया है। ये पहला और आखिरी पेड बैच होगा। CRASH course के फॉर्म में है। जो भी रेलिवेंट होगा junior assistant का एग्जाम क्लियर करने के लिए, ये लिखित परीक्षा क्लियर करने के लिए, इसका cut off क्लियर करने के लिए, वो सब यहाँ पे कराया जाएगा CRASH course के फॉर्म में। अभी तक अगर आपने जो भी जहाँ से तैयारी की है वो ठीक बात है, तो सिलेक्शन वाली तैयारी करनी है फाइनल लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित, तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। कुछ लोगों ने पुरानी परीक्षा योजना के हिसाब से तैयारी की है, कराई गई है। हम यहाँ पर जो नवीनतम परीक्षा योजना जो है, ये संशोधित परीक्षा योजना जो आई थी, इस पर आपका पेपर होना है और इसी के हिसाब से हम पूरी तैयारी आपकी कराएँगे CRASH course के फॉर्म में। स्ट्रैटेजी वीडियो है, वीडियो नंबर वन है उन सभी मेंबर्स के लिए जिन लोगों ने पेड ग्रुप ज्वाइन कर लिया। यही आपका स्ट्रैटेजी वीडियो है जिसके बारे में बात की गई थी। स्ट्रैटेजी वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, समझिएगा। अभी से लेकर अगले 35 दिवस की स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है उसको यहाँ पर हम देखेंगे। 35 दिवस में हमारे नोट्स को पढ़ करके, हमारी क्विज को फॉलो कर करके, टेस्ट सीरीज को फॉलो करके आप कैसे एग्जाम क्लियर कर सकते हैं, सब कुछ इसमें बताया जाएगा। जो लोग हमारे पेड ग्रुप में आ चुके हैं, मैं आपको बता दूं कि अभी से पाँच छः घंटे की स्टडी आपको करनी करनी पड़ेगी। मेंस एग्जाम जो है डेट क्लियर हो चुकी है इसकी। अभी तक जो भी आपने पढ़ाई की ठीक बात है, नहीं पढ़ पाया ठीक बात है। अगर हमारे CRASH course को ज्वाइन कर चुके हैं तो आपको पाँच छः घंटे यहाँ पर देने होंगे, छः घंटे दे सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा यहाँ पर। वैसे भी जब एग्जाम नज़दीक होता है तो हम पाँच छः घंटे, सात आठ घंटे तक भी लोग पढ़ते हैं, ठीक है। हमारे MATERIAL में आपको छः घंटे यहाँ पर देने पड़ेंगे। पूरी स्ट्रेटजी छः घंटे कैसे पढ़ना है वो यहाँ पर बताई जा रही है। जो लोग पेड ग्रुप में आ चुके हैं आपको समझना है कि ये स्ट्रेटजी वीडियो पूरा चल रहा है, इसको शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा तभी चीज़ें समझ में आएगी। उसके बाद नोट्स कैसे पढ़ना है, कैसे आप प्रिंट कर सकते हैं, क्या क्या नोट्स किस सब्जेक्ट के लिए दिए गए हैं, पेड ग्रुप में स्टडी MATERIAL कैसे देखने वाला वीडियो आएगा उसको देखिएगा, इसको हम लोग वीडियो नंबर टू बोलते हैं। स्टडी MATERIAL वाले ग्रुप से आपको जोड़ दिया गया होगा फी देने के पश्चात, और उसमें जो है नोट्स वगैरह भी आपको देखने को मिल गए होंगे। नोट्स यहाँ पर हमने दे दिए हैं सामान्य जानकारी के, हिंदी के, कंप्यूटर के, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान का यहाँ पर पूरा दे दिया है। सामान्य बुद्धि परीक्षण का MATERIAL ने दिया गया है। जैसा कि बताया जा चुका है कि हम यहाँ पर कुछ जो है टेस्ट सीरीज के माध्यम से क्वेश्चंस कराएँगे, पेड क्विज के माध्यम से रीजनिंग की कुछ प्रैक्टिस कराई जाएगी, जो रेलिवेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं junior assistant के लेवल के, उनकी प्रैक्टिस कराई जाएगी यहाँ पर, और प्रैक्टिस ही महत्वपूर्ण है क्योंकि अब बहुत कम दिवस बचे हैं। सारा कंटेंट आपको दे दिया गया है। मंथ एंड तक जो कंप्यूटर के कुछ विशेष जो इस समय जो पॉइंट्स लिखे हुए हैं, डेटा वगैरह, कंप्यूटर नवाचार पर आधारित ही कुछ नए पॉइंट्स जोड़े गए हैं। अभी तक किसी भी यूपी ट्रिपल एस सी सिलेबस में पॉइंट नहीं थे। साइबर सुरक्षा का अवलोकन, सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में होने वाला तकनीकी विकास नवाचार जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शामिल होगा, बिग डेटा प्रोसेसिंग शामिल होगा, डीप लर्निंग शामिल होगा, इसी में डीप फेक भी आप जोड़ सकते हैं, machine learning, internet of things शामिल है और भारत में इसकी उपलब्धियाँ क्या हैं और भारत क्या प्रयास कर रहा है इनके प्रति, ये शामिल है। ये अभी नहीं दिया गया होगा आपको, मैं आपको बता दूँ कि मंथ एंड तक मिल जाएगा, ठीक है। आपको, आपके पास ये दो अगस्त तक पूरा डेटा ये आ जाएगा, जो पॉइंट्स मैंने हाईलाइट किए हैं दो अगस्त तक ये आपके पीडीएफ आ जाएगी ग्रुप में, बहुत शॉर्ट में, और जो रेलिवेंट आपको फैक्ट्स याद रखने होंगे क्योंकि फैक्ट बेस्ड पेपर ही होगा, जैसे अभी यूपी ट्रिपल एस सी के हाल में सारे पेपर हो रहे हैं मेन इसके ज़्यादातर फैक्ट बेस्ड पेपर होगा और उसी हिसाब से पूरा कंटेंट आपको ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसका कंप्यूटर का दे दिया जाएगा दो अगस्त तक 2023 तक। बाकी पूरा कंटेंट आपको दे दिया गया है अगर आपने ओनली स्टडी मटेरियल हमारा ग्रुप परचेज किया है तो। Total current affair UP special सभी आपको दे दिया गया है। यूपी स्पेशल करंट अफेयर नवंबर 2022 से लेकर हमने आपको जून 2023 तक का एक साथ दे दिया है। जुलाई 2023 का करंट अफेयर जुलाई माह के एंड में प्रोवाइड कर दिया जाएगा आपको। और चूँकि 27 को आपको पेपर है तो 7 अगस्त तक का करंट अफेयर हम आपको अपडेट करके ग्रुप में देंगे, क्योंकि 20 दिन पहले का भी यूपी ट्रिपल एस सी पूछ लेता है। टेस्ट सीरीज कैसे होगी, इसमें कुल मिलाकर आपकी 20 टेस्ट सीरीज कराई जाएगी, क्योंकि समय बहुत कम है, प्रैक्टिस आपको भरपूर करना है। तभी मैंने यहाँ पर छः घंटे के लिए बोला था, जिसमें आप चार साढ़े चार घंटे तैयारी करेंगे, कंटेंट को स्टडी करेंगे और डेढ़ घंटे कम से कम प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस में क्या है, दस फुल लेंथ टेस्ट होंगे, हर टेस्ट में सौ क्वेश्चन होंगे जैसा नवीनतम पैटर्न में बताया गया है। दस टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे जिसमें दो जीके के, दो रीजनिंग के, दो हिंदी के, दो कंप्यूटर के टेस्ट होंगे और दो यूपी जीके के टेस्ट होंगे, जिसमें पचास सवाल होंगे। टेस्ट फॉर्मेट पीडीएफ में होगा। टाइम प्लान क्या है टेस्ट का, वो ये नीचे दिया हुआ है, ये टाइम प्लान है टेस्ट का। आपका टेस्ट एक अगस्त से शुरू हो जाएगा और ये खत्म हो जाएगा आपका बीस अगस्त को, सात दिन पहले पूरे टेस्ट आपके खत्म हो जाएंगे। इतना ही नहीं, यहाँ पर आपकी पेड क्विज भी होगी। डेली बेसिस पर जो है सभी टॉपिक्स पर पूरे सिलेबस पर आधारित 75 मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपके कराए जाते रहेंगे और ये 26 अगस्त तक लगातार हो, होता रहेगा। 2000 कम से कम मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम लोग कराएंगे। 2000 यहाँ पर लिखा जरूर हुआ है, लेकिन उससे अधिक ही कराएंगे, ठीक है। कनिष्ठ सहायक के रिक्त पदों हेतु पहले दूसरा सिलेबस हुआ करता था, लेकिन ये संशोधित सिलेबस आया था अभी एक दो मंथ पहले, उसी के हिसाब से परीक्षा होनी है, आपको पता है। तो भाग एक में क्या है, हिंदी परिज्ञान लेखन योग्यता है, इसमें सर्वाधिक प्रश्नों की संख्या होगी तीस, इससे प्रश्न होंगे तीस अंक होंगे इससे। भाग दो सामान्य बुद्धि परीक्षण है, पंद्रह सवाल यहाँ पर रीजनिंग के होंगे, पंद्रह अंक होंगे। सामान्य जानकारी के यहाँ पर बीस प्रश्न होंगे और इसमें टोटल जी के जी एस सब आप मान सकते हैं, टोटल पूछा जाएगा। करंट अफेयर भी यहाँ पर पूछा जा सकता है। ये एक नया भाग जुड़ा है, ये पहले किसी ने नहीं एक्सपेक्ट किया था कि कंप्यूटर अलग से आएगा। कंप्यूटर और सूचना प्रौद्योगिकी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अवधारणाओं पर आधारित और समसामयिक प्रौद्योगिकी विकास और नवाचार के ज्ञान पर प्रश्न होंगे, यानी कि आईटी का बेसिक, ठीक है, और कंप्यूटर और मतलब कंप्यूटर का बेसिक तो वैसे तो पढ़ते थे यूपी ट्रिपल एस सी छात्र, ट्रिपल सी लेवल का यहाँ पे कंप्यूटर आ जाता था कई सारे एग्जाम्स में, लेकिन अब इसमें आईटी वाला और इनोवेशन वाली चीज़ जोड़ी गई जो ज़्यादातर करंट अफेयर से लिंक करके आएगी और सिलेबस में हिंट भी दे दिया गया है, जो बिग डेटा प्रोसेसिंग और ये सब मशीन लर्निंग, डीप फेक, ये सब जो है एआई वगैरह, इन सबसे आधारित प्रश्न होंगे। जैसे जैसे गूगल का एआई का क्या नाम है, बार्ड नाम है, ये एक प्रश्न हो सकता है आपके एग्जाम में। तो इस तरीके के सारे प्रश्नों की प्रैक्टिस भी क्विज में कराई जाएगी और इसका कंटेंट भी हम आपको देंगे। अभी कंप्यूटर के बेसिक का कंटेंट आपको दे दिया गया है, कंप्यूटर ज्ञान का, ठीक है। सूचना प्रौद्योगिकी की अवधारणाओं और समसामयिकी पर आधारित आपको मैटर मैंने बताया कि दो तीन अगस्त तक आपके ग्रुप में आ जाएगा और वो बहुत शॉर्ट होगा, बहुत क्रिस्प होगा। फिर यहाँ पर पांचवा भाग यहाँ पर उत्तर प्रदेश से संबंधित सामान्य जानकारी का है, तो यूपी जी के बहुत अच्छे से यहाँ पर पढ़नी पड़ेगी। बीस प्रश्न इसमें होंगे और बीस अंकों का यहाँ पर आ, होगा। इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, इस वजह से प्रैक्टिस का महत्व यहाँ पर बहुत बढ़ जाने वाला है। पैटर्न के बाद जो ऑफिशियल सिलेबस यानी पाठ्यक्रम पब्लिक हुआ था, उसमें अगर हम देखें तो उसमें सामान्य हिंदी में परिज्ञान लेखन योग्यता शब्द यूज़ किया गया है। परिज्ञान लेखन योग्यता का आशय हुआ कि वैसे ही पेपर आपके एग्जाम में आएगा जैसे हमने देखा था अभी हाल में 2018 का जो मेंस री एग्जाम कंडक्ट हुआ था वीडियो का, उसी स्तर के यहाँ पे प्रश्न होंगे और उसी चैप्टर से एसोसिएटेड सवाल होंगे। उसमें भी इंटरमीडिएट स्तर का लिखा था, इसमें भी इंटरमीडिएट स्तर का लिखा था। तो typical UP triple S C type का पेपर होगा और उसमें हिंदी के UP triple S C level के ही सवाल पूछे जाएंगे। आजकल कुछ क्या कर रहे हैं, नए नए शब्द ला रहे हैं, तो हमारी पीडीएफ से आप पढ़ेंगे तो कोई भी शब्द आप मिस नहीं करेंगे, बशर्ते आप सिर्फ और सिर्फ हमारी पीडीएफ से पढ़ें अगले पैंतीस दिन। जो भी शब्द पर्यायवाची के विलोम के अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कई बार बुक्स में नहीं दिए रहते हैं, वो हमारी पीडीएफ में मिल जाएंगे आपको और उससे आप प्रश्न सॉल्व कर ले जाएंगे अपने एग्जाम में। सामान्य बुद्धि परीक्षण में जो सिलेबस को डिस्क्राइब किया जा रहा है उन्हीं शब्दों का प्रयोग किया गया है जो जैसा UP triple S C typically करता है, तो इसमें वैसे ही लेवल के और वैसे ही चैप्टर्स के रीजनिंग के सवाल होंगे जैसे हाल के पेपरों में मेंस पेपर्स में पूछे जा रहे हैं। आपको यूपी ट्रिपल एस सी के हाल के सभी पेपर्स का अध्ययन करना चाहिए। जो प्रैक्टिस हम लोग कराएंगे, प्रैक्टिस के लिए क्विज में जो क्वेश्चंस कराए जाएंगे, टेस्ट सीरीज में क्वेश्चंस कराए जाएंगे, उनको अच्छे से लगाइएगा। और UP triple S C level के ही यूपी ट्रिपल एस सी जैसे पूछता है उन्हीं चैप्टर्स के अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, यही सबसे अच्छी बात यहाँ पर होगी। सामान्य जानकारी में लिखा है कि उम्मीदवारों को चारों ओर के वातावरण की जानकारी रखनी होगी। सामान्य जानकारी, समसामयिक घटनाओं, ऐतिहासिक भौगोलिक पक्ष का अध्ययन करना होगा, विशेषकर भारत से, और वैज्ञानिक पहलुओं का ज्ञान आंका जाएगा। इसमें भी UP triple S C level की ही जी के जी एस यहाँ पे पूछी जाएगी और जो हमारे नोट्स हैं वो सफिशिएंट है, अलग से आपको इसमें कोई माथापच्ची करना नहीं है, जो आपको दिया गया है वो सफिशिएंट है। यहाँ पर ऐतिहासिक भौगोलिक तथ्य भी सभी शामिल हो जाएंगे हमारे से, आर्थिक और विशेषकर भारत संबंधित जो भी जानकारी जरूरी है, वैज्ञानिक पहलू जरूरी है, वो सब इसमें शामिल हो जाएंगे। कंप्यूटर के ज्ञान में इसमें कंप्यूटर ज्ञान और तक, तकनीकी संबंधित तो आपको नोट्स दे दिया गया है, ठीक है। कंप्यूटर का बेसिक परिचय और जो सूचना तकनीकी है उससे संबंधित सब कुछ दे दिया गया है, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर दे दिया गया है, operating system, spreadsheet, email, social networking, e governance की जानकारी, डिजिटल वित्तीय उपकरण अनुप्रयोग, इंटरनेट, वर्ल्ड वाइड वेब वगैरह, ये सब आपको दे दिया गया है नोट्स में। साइबर सुरक्षा, artificial intelligence, big data, deep learning, deep fake, machine learning, internet of things, इससे आधारित जो बेसिक बेसिक डेफिनेशंस और कॉन्सेप्ट और जो भी स्कीम्स वगैरह भारत सरकार इसकी इनिशिएटिव ले रहा है उसके संबंध में आपको नोट्स जो है बहुत लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस के मिल जाएंगे दो तीन अगस्त तक।
कंप्यूटर ज्ञान के सिर्फ पंद्रह प्रश्न जरूर हैं, लेकिन पंद्रह इन पंद्रह प्रश्नों में जो अच्छा करेगा वही जो है दूसरों से आगे निकलेगा। cut off में भी ध्यान रखिएगा। तो आपको बिल्कुल पूरी तरीके से इसके लिए तैयार करेंगे हम लोग। क्विज में भी सभी जो ये टॉपिक्स लिखे गए हैं इनसे संबंधित क्वेश्चंस कराए जाएंगे। पहले क्या होता था, सामान्य जानकारी में ही उत्तर प्रदेश का सब शामिल कर लेते थे, उत्तर प्रदेश का जीके करंट अफेयर पूछने लगते थे, लेकिन इस बार अलग से दिया है। तो पूरे बीस नंबर के full fledged Uttar Pradesh current affair और जीके के सवाल यहाँ पर होंगे और करंट अफेयर के काफ़ी सवाल यहाँ पर हो सकते हैं। बीस में से आप मान के चलिए सात आठ तो उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सवाल होंगे ही होंगे। करंट अफेयर यूपी का जो हमने दिया है वो सफिशियंट है और यूपी जी के जो दिया है आपको वो भी सफिशियंट है। ये पहले के पैटर्न का ये है, ये दिया हुआ है 2019 में जब पेपर हुआ था, 2019 का जब 2020 में जनवरी में पेपर हुआ था तो 60 40 30 ऐसे होता था। पैंसठ प्रश्नों का मतलब पैंसठ अंकों का रिटर्न होता था। पहले 130 इसमें प्रश्न हुआ करते थे पहले, अगर किसी ने दिया तो आपको याद होगा। तीस रीजनिंग के, चालीस समान अध्ययन के आते थे और साठ हिंदी के क्वेश्चंस होते थे। इस टाइप से इसमें आता था। तो पहले क्या होता था कि ज़्यादातर नहीं ज़रूरी है पुराना देखना, लेकिन ये हिंदी का देख लीजिए, जैसे वाक्यांश के लिए एक शब्द इसमें पूछा जाता है, समानार्थी, लिंग, विशेष विशेषण, वचन, अलंकार, समास, संधि से आठ प्रश्न इसमें थे, वाक्य शुद्धि से सात, मुहावरे लोकोक्तियों से काफ़ी सारे प्रश्न थे, विलोम से, पर्यायवाची से, तत्सम तद्भव से, इन चैप्टर से प्रश्न आते हैं। ठीक है, पत्र लेखन इसमें नहीं आता है। सामान्य अध्ययन चालीस का था तो इसमें उत्तर प्रदेश स्पेशल से तेरह, करंट अफेयर से सात, इतिहास चार, भूगोल सात, राज्य व्यवस्था छः, मिसलिनियस से तीन प्रश्न इस तरीके से आए थे। पैंसठ में से cut off कितना गया था? अनरिजर्व का cut off बयालीस दशमलव दो तीन गया था, जो अधिकतम था। ओबीसी का बयालीस दशमलव दो तीन था, सेम ही गया था ओबीसी का भी। तो पैंसठ में से इतना cut off. आप जान रहे हैं यूपी ट्रिपल एस सी पेपर है, किसी भी हालत में रिटर्न में आपके सत्तर परसेंट से नीचे नहीं होने चाहिए अनरिजर्व में, बाकी अलग कैटेगरीज का कुछ लग जाता है फ़ायदा। तो सत्तर परसेंट की तैयारी यहाँ पे करनी है और अभी भी आपको सत्तर पचहत्तर का ही टारगेट रखना है। ठीक है, सौ नंबर का आपकी बार होगा, बिल्कुल स्वीट स्पॉट है। आपको यहाँ पर पिछहत्तर का टारगेट रखना है कम से कम, और बिल्कुल ये अचीवेबल है। हमने जो भी गाइडेंस आपको दिया है, जो भी आपको कंटेंट दिया है, तो आगे हम प्रैक्टिस कराएंगे क्विज में दो हज़ार क्वेश्चंस की जो टेस्ट सीरीज आपकी बनेगी, उससे आप बिल्कुल अचीव कर सकते हैं इसको। study for civil services के जो सदस्य हैं, आपके लिए मैं कुछ विशेष बातें बताना चाहता हूँ जो कई बार आप बार बार पूछते भी हैं। कोर्स आपने ज्वाइन किया है, ज़्यादा दिन बचे नहीं हैं, पैंतीस तीस दिवस जो भी बचे हैं, अभी जो आज मैं वीडियो बना रहा हूँ पैंतीस छत्तीस दिवस आपके पास बचे हैं। जो मेंबर्स आगे ज्वाइन होंगे दो चार दिन बाद ग्रुप से जुड़ेंगे, आपके पास तीस दिवस ही बचेंगे। तीस दिवस में छः घंटे आप पढ़ाई करेंगे, कम से कम छः घंटे की बात कर रहा हूँ, अधिक से अधिक जितना ले जाएंगे उतना अच्छा होगा आपके लिए। आखिरी महीने में स्टूडेंट्स को पढ़ाई करना चाहिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ज़रूर। तो किन बातों को ध्यान रखना है समझिए। study for civil services के ग्रुप में आए तो यही कंटेंट आपको पढ़ना है यहाँ पर, और जो भी मैंने सिलेबस के हिसाब से बताया है, जो भी कंटेंट ग्रुप में दिया गया है आपके ओनली स्टडी मटेरियल वाले ग्रुप में, उसी को पढ़िएगा, उसी से आपका सिलेक्शन सुनिश्चित हो सकता है।
सिर्फ study for civil services के रिसोर्सेज से आप प्रैक्टिस करिए। पी वाई क्यू आप बेशक लगा सकते हैं, यूपी ट्रिपल एस सी के वो होने चाहिए, अन्य कहीं से भी प्रैक्टिस मत करिए। उसके अलावा करबद्ध निवेदन है, देखिए करबद्ध यहाँ पे लिखा हुआ है क्योंकि कुछ लोग मानते नहीं हैं, चाहे जितना हाथ जोड़ो। फर्जी लाइव क्लासेस से बचिए, इतना आप जो है वहाँ से कटवा चुके हैं, पुराना सिलेबस से तैयारी कर चुके हैं। कम से कम तीस दिवस फर्जी लाइव क्लास और डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को बचाइए, बचाइए आप प्लीज़। ये वैसे भी आखिरी महीना सेल्फ स्टडी के लिए होना चाहिए। सेल्फ एनालिसिस करिए, जो भी हो चुका है वो कोई बात नहीं, आपने पुराना सिलेबस पढ़ लिया, मैच हुआ नहीं हुआ वो सब छोड़ दीजिए, ठीक है। अभी हमको पाँच पॉइंट के सिलेबस की तैयारी करनी है, जो हमने यहाँ पर कंटेंट दिया उसको लगातार स्टडी करने पर, रीजनिंग के सवाल लगाने पर, और जो प्रैक्टिस कराई जा रही है क्विज ग्रुप में टेस्ट सीरीज के माध्यम से, उसको अच्छे से अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए, वही सबसे अच्छा अच्छी चीज़ होगी आगे आपके पैंतीस दिवस में। अधिकतम रिवीजन और प्रैक्टिस पर सबसे ज़्यादा आप फोकस कर रहे हैं, ज़्यादा यहाँ पर समझ डेवलप करने पर और जो है चीज़ों को रिलेट करने पर, एग्जाम्पल समझने पर आप नहीं फोकस करिए, ठीक है। अब जैसे अलंकार वाले प्रश्नों की बात कर लें तो अगर उसमें आपने अच्छे से तैयार कर लिया सारे अलंकार के डेफिनेशन, तो वहाँ कोई भी अलंकार दे दें, वहाँ पर पहचानने की गुंजाइश रहेगी, ठीक है। अब ज़्यादा यहाँ पर चीज़ों की आप नोट मेकिंग नहीं कर सकते हैं, बहुत बारीकी से नहीं समझ सकते हैं। अब ज़्यादातर फोकस यहाँ पर रिवीजन पे करना है कि भाई रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा करें, वहाँ पर एग्जाम में आए तो उसको पहचान लें और उसको सही अटैम्प्ट कर ले जाएँ। यही यहाँ पर अब, अब लक्ष्य होना चाहिए। ज़्यादा यहाँ पर एनालिसिस, कॉन्सेप्ट मेकिंग, अंडरस्टैंडिंग पर नहीं ज़्यादा फोकस करूँगा। अब आपको ज़्यादातर फोकस करना है सवालों को सॉल्व करने पर, जिससे वहाँ पर मैक्सिमम सवाल आप सॉल्व कर सकें और टाइपिंग के लिए आगे बढ़ सकें। रिवीजन को प्रधानता आपको देनी पड़ेगी और ये अभी से करना है, स्टडी के साथ ही साथ रिवीजन अब चालू कर देना है आपको। तो परीक्षा का अंतिम माह होता है, यानी कि एक मंथ बाद आपकी परीक्षा है, तो आप बस उतनी तैयारी कर सकते हैं कि चीज़ों को पहचान सकें, चीज़ों को पहचान कर जल्दी से उत्तर तक पहुंच सके, इतनी तैयारी होती है। यहाँ पर कॉन्सेप्ट बिल्डिंग और अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं की जा सकती है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे मान लीजिए हम आपको नोट्स देंगे और साइबर सिक्योरिटी, डेटा लर्निंग जो भी वहाँ पे है, मतलब जो भी चीज़ें, मशीन लर्निंग, डीप फेक वगैरह, उसमें आप क्या समझेंगे, साइबर सिक्योरिटी की अवधारणा क्या है, ठीक है, डेफिनेशन क्या है साइबर सिक्योरिटी की, साइबर सिक्योरिटी के लिए भारत में कौन जिम्मेदार है, साइबर सिक्योरिटी के कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, भारत में कौन सी मिनिस्ट्री जिम्मेदार है इसके लिए, भारत ने क्या प्रयास इसके लिए किया, latest cyber security policy Bharat की कब आई थी, ठीक है, साइबर सिक्योरिटी के लिए क्या किसी स्टेट ने कुछ ऐसा काम किया, क्या उत्तर प्रदेश स्टेट ने साइबर सिक्योरिटी के लिए कुछ ऐसा काम किया, जैसे अभी जो योटा डेटा सेंटर खोला गया नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा नोएडा में, तो उसके बारे में पूछ सकते हैं, वो खैर करंट अफेयर में कवर्ड है। तो सब चीज़ों की एक मतलब सरफेस, सरफेस लेवल समझ यहाँ पर होनी चाहिए आपको junior assistant लेवल का पेपर सॉल्व करने के लिए। हिंदी में और बाकी सारे सब्जेक्ट में भी यही बात लागू होती है। मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल देता हूँ पुराने पेपर के माध्यम से। अगर आपने पढ़ा है कि जिन भाववाचक संज्ञाओं के अंत में हट होता है उनका लिंग क्या होता है, तो मान लीजिए हाँ, ये एक अप्लाइड क्वेश्चन है, इसमें मतलब डायरेक्ट नहीं है कि इसमें चिल्लाना का पूछ लिया क्या यहाँ पे मतलब होता है, संज्ञा कैसे बनती है। अभी दो क्रियाएं हैं, चिल्लाना से बनता है चिल्लाहट संज्ञा और सरसराना क्रिया से बनता है सरसराहट। तो ये दोनों कौन सी हैं, ये दोनों कौन सा मतलब इनका लिंग है, इनका लिंग ऑब्वियसली स्त्रीलिंग है, तो इस वजह से आंसर हो जाएगा बी।
मुझे वाला पूछा था, इसमें कई लोग कंफ्यूज हुए थे, पुल्लिंग संज्ञा के स्थान पर स्त्रीलिंग कर देने से काला विशेषण का रूप क्या होगा? ये कहना चाह रहा है कि जैसे विशेषण काला है, जैसे काला है और ये किसी संज्ञा जैसे घोड़ा के साथ लगाए मान लेते हैं, ठीक है, तो इसको मान लीजिए संज्ञा हमने बदल दी, संज्ञा को स्त्रीलिंग कर दिया, घोड़ी कर दी, तो घोड़ी के साथ क्या आएगा ये हमसे पूछा है, तो यहाँ पर आ जाएगा काली, सिंपल सी बात है। तो यही यहाँ पर पूछा था। तो कई बार junior assistant में और यूपी ट्रिपल एस सी के अन्य एग्जाम्स में भी थोड़ा सा अप्लाइड करने की इसको कोशिश करते हैं, बहुत डिफिकल्ट होता नहीं है, बस आपको थोड़ा सा समझ डेवलप करने की ज़रूरत होती है और ये समझ आप हमारे नोट से आसानी से डेवलप कर सकते हैं। जैसे इसमें अप्लाइड पूछा है फिर से, अकारांत स्त्रीलिंग शब्द का बहुवचन बनाने के लिए क्या करते हैं, तो आपको बस ये पता होना चाहिए कि अकारांत क्या होता है, ठीक है। आकारांत, ईकारांत, आकारांत, अकारांत होता क्या है। जैसे हम मान लेते हैं पुस्तक, तो इसका हम कैसे बनाएंगे स्त्रीलिंग, बहुवचन बनाने के लिए क्या होगा, अकारांत स्त्रीलिंग होना चाहिए। अकारांत स्त्रीलिंग पुस्तक है, अकारांत, अकारांत स्त्रीलिंग एक मेज हो सकता है, स्त्रीलिंग है अकारांत यानी अंत में आ आ रहा है, ठीक है। तो इनका बता, इनका क्या बनाना है, बहुवचन आपको बनाना है। तो बहुवचन कैसे बनाएंगे भाई, इसको बना देंगे पुस्तकें, पुस्तकें, इसको बना देंगे मेजें, सिंपल सी बात है। तो इसमें अंत्य स्वर के बदले क्या कर देंगे, ए कर देंगे, इस तरीके से। ये अप्लाइड क्वेश्चन था एक। अब इसमें कह रहे हैं कि सौदा का बहुवचन बनाने के लिए क्या करेंगे, तो सौदा का बहुवचन आपको पता होना चाहिए बस। सौदा का बहुवचन क्या होता है, सौदे, ठीक है, सौदेबाजी हम लोग कहते हैं ना, तो सौदे होता है इसका बहुवचन। तो सौदे का क्या होता है, उसमें हम लोग क्या कर देंगे, उसका रूप परिवर्तित कर देंगे, ऑप्शन नंबर ए, सिंपल। हम जैसे पूछा है कि कौवे के स्त्रीलिंग का निर्धारण करने के लिए हम क्या करेंगे, तो इसमें कौवे का जो मतलब स्त्रीलिंग बनाते हैं तो क्या लगाते हैं, तो मादा कौवा कहते हैं, ठीक है। कुछ का मतलब रूप में परिवर्तन होने की जगह उसमें नर मादा लगाया जाता है, तो कौवे के पहले होता है मादा। तो पूछा इनमें से कौन सा पुल्लिंग शब्द स्त्रीलिंग में प्रत्यय लगाने से बना है, तो इसमें स्त्रीलिंग बस पहचानना था, इनमें से दिया कौन सा है, तो भेड़ यहाँ पर स्त्रीलिंग होता है, उसमें प्रत्यय लगा दिया तो ये बना है, ऑप्शन नंबर सी। ये काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा था सेकंड शिफ्ट में, ईकारांत संज्ञा को बहुवचन बनाते समय करते क्या है, तो ईकारांत संज्ञा आपको पता होना चाहिए, उसका बहुवचन क्या होता है ये पता होना चाहिए। जैसे हम लोग ईकारांत संज्ञा ले लेते हैं रोटी, और ले लेते हैं हम लोग दवाई, तो रोटी का बहुवचन क्या होता है, रोटियां, सभी को पता है। दवाई का क्या होता है, दवाइयाँ, ठीक है। तो इसमें हमने कैसे बनाया, इसमें हमने ई को छोटा किया, ठीक है, यहाँ पर बड़े ई की मात्रा थी, यहाँ पर छोटे ई की मात्रा हमने की, इसको ह्रस्व किया, ठीक है, दीर्घ था इसको ह्रस्व किया, बाद में यहाँ लगाया, तो ह्रस्व ई को ह्रस्व किया, यहाँ लगाया, तो इस वजह से आंसर हो जाएगा इसमें सी। तो ये भी अप्लाइड था, मतलब ई का संज्ञा आपको पहले तो मन में सोचना है, फिर उसका स्त्रीलिंग आपको पता होना चाहिए, मतलब आपको बहुवचन पता होना चाहिए, तब आप इसको कर पाते हैं। कठिन कुछ नहीं है, बस वही है कि सब ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है और यहाँ पर प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। तो आपको ऐसे कई सारे क्वेश्चन जो है टेस्ट सीरीज में क्विज में कराए जाएंगे।
अन्य सेक्शंस में भी प्रश्नों का स्तर यूपी ट्रिपल एस जैसा रहता था, ये पुराने पेपर में भी और आजकल जो पेपर हो रहे हैं उसमें भी इस तरीके के प्रश्न होते हैं। और उत्तर प्रदेश अब अलग कर दिया गया है, बीस अंकों का आएगा, पहले उसी में उत्तर प्रदेश के कई सारे प्रश्न ये पूछे जाते थे जब 2019 का ये एग्ज़ाम 2020 जनवरी में कंडक्ट हुआ था। डेली सिक्स आवर्स हमको स्टडी करना है और ये पांच सेक्शंस हैं, इनकी ज़्यादा मैं प्रायोरिटी नहीं सेट करने को आपको कहूँगा, लेकिन आप जो है ये जीके वाले को लास्ट प्रायोरिटी पर रख सकते हैं क्योंकि इसमें काफ़ी सारा वेटेज है और जीके ही ऐसा सेक्शन होगा जिसमें आप सारे प्रश्न नहीं सही कर पाएंगे। तो जीके को अंतिम प्रायोरिटी पर रखिए, जितना आपको तैयार है ठीक बात है, नहीं तैयार है हमारे नोट से आप अपने वीक वाले सेक्शंस को कवर कर सकते हैं। करंट अफेयर हमारा ही पढ़िएगा, करबद्ध निवेदन है अगेन, करंट अफेयर सिर्फ और सिर्फ study for civil services का पढ़ना है अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन सही करना है तो। हिंदी जो है टॉप प्रायोरिटी पर रहेगा, हिंदी टॉप प्रायोरिटी पर रहेगा, फिर सेकंड मोस्ट टॉप प्रायोरिटी पर आपको रखना है यूपी स्पेशल को, फिर आपको थर्ड नंबर पर रखना है रीजनिंग को, फिर कंप्यूटर को फोर्थ पर, और आखिर में आप रखिएगा जीके को। पढ़ना सब कुछ है, ठीक है, अगर सत्तर परसेंट चाहिए तो कोई भी आप छोड़ तो सकते ही नहीं है, वरना वहीं आपका मतलब सिलेक्शन सुनिश्चित होना जो है दूर चला जाएगा। जीके भी पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है, कंप्यूटर भी प्रायोरिटी मैं बता रहा हूँ, टॉप प्रायोरिटी हिंदी को, फिर यूपी स्पेशल को, फिर जो है रीजनिंग को, फिर कंप्यूटर को, फिर जीके को दीजिएगा। कंप्यूटर के हमारे नोट्स आपके लिए सफिशिएंट होंगे, मैं बार बार यहाँ पे बता रहा हूँ। अब पांच सेक्शन से पांचों को आप एक एक आवर डेली दे सकते हैं, बड़ा सिंपल हो जाएगा, पाँच घंटे मतलब एक एक घंटे सभी को और एक घंटा प्रैक्टिस के लिए, ये छः घंटे की हमारी स्ट्रैटेजी हो सकती है। इसमें आप अपने परिवर्तन कर सकते हैं। मान लीजिए आपकी हिंदी अच्छी अच्छी तैयार है, आप कई सारे यूपी ट्रिपल एस सी के एग्जाम दे चुके हैं, तो हिंदी में आप ज़्यादा रीडिंग की अपेक्षा ध्यान शिफ्ट कर दीजिएगा क्विज पर और प्रैक्टिस पर, ठीक है। इस तरीके से परिवर्तन आप कर सकते हैं छोटे-छोटे अपने टाइम प्लान में। आप क्योंकि पांच ही सेक्शंस हैं और पाँच घंटे का हमारा प्लान है स्टडी का, तो पाँच घंटे एक एक घंटे सभी को दे सकते हैं और एक आवर आपको अलग से निकालना है क्विज प्रैक्टिस के लिए, पी वाई क्यू प्रैक्टिस के लिए और टेस्ट सीरीज की प्रैक्टिस के लिए। ये आप जो है डेली रिवीजन स्ट्रेटजी के हिसाब से फॉलो कर सकते हैं। कंप्यूटर का बेसिक अभी दिया गया है, आईटी इनोवेशन वाला मैंने बताया कि आपको ये दो तीन अगस्त तक मिल जाएगा, तब तक आप यूपी स्पेशल में अपना ध्यान शिफ्ट कर सकते हैं। यूपी स्पेशल बहुत वेटेज भी रख रहा है इस बार, बीस प्रश्न यहाँ पर यूपी स्पेशल और यूपी करंट के होंगे और थोड़ा सा बड़ा भी है, यूपी का पोर्शन काफ़ी याद करने वाला है। आप यूपी ट्रिपल एस सी के पुराने चावल हैं तो आपकी जीके तैयार होती है, लेकिन करंट अफेयर तैयार करना होगा। इसमें बीस में से जो है छः से सात क्वेश्चन करंट अफेयर के जरूर होंगे। यूपी करंट अफेयर अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, जितना ग्रुप में दिया गया है उतना। जीके में भी बहुत ज़्यादा नहीं तैयारी कर पाए अलग अलग हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की, पॉलिटी की, इकोनॉमी की, तो इसका करंट अफेयर जरूर पढ़ लीजिएगा, नेशनल इंटरनेशनल वाला, ठीक है। करंट अफेयर अच्छे से आप तैयार कर लीजिएगा, बाकी जितना भी आपका तैयार है ठीक बात है, बाकी क्विज से आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी।
हिंदी में जो फैक्चुअल वाले होते हैं, विलोम पर्यायवाची अनेक शब्दों के लिए एक शब्द मुहावरे लोग होती हैं, वो हमारी पीडीएफ से तैयार करिएगा, आपका ये वाले क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, ठीक है। कुछ प्रैक्टिस पर आपको बहुत ध्यान देने की ज़रूरत होगी और वैसे भी लास्ट टाइम में कोई इसका महत्व बढ़ जाता है। आपकी निगेटिव मार्किंग भी है तो निगेटिव मार्किंग को डील करने का सबसे अच्छा तरीका यही कि आप प्रैक्टिस करें और पहले ही एनालाइज करें कि आप क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करते हैं, जल्दबाजी में अटेम्प्ट करते हैं, कॉन्फिडेंट होकर अटेम्प्ट करते हैं, या फिर पूरा अच्छे से पढ़ने से पहले ही अटेम्प्ट कर लेते हैं कि बाद में अटेम्प्ट करते हैं, ठीक है। जैसे कुछ में हम कराएंगे कि C R T is concern with what, तो इसका आंसर जैसे ये है, ठीक है। सी आर टी कब आया था, when it was launch, C R T comes under which ministry, ठीक है। तो इस तरीके के फैक्ट उसमें जो हम नोट्स भी तो देंगे ही, वो आपके तैयार भी होते रहेंगे, आपको मेमोराइज होते रहेंगे। तो इस तरीके से आपको हम सिलेक्शन के करीब पहुंचाने का काम करेंगे। junior assistant का ये बैच आपने भले ही ज्वाइन किया होगा कुछ नए लोगों ने, हमारे साथ जो लोग पहले से जुड़े हैं या फिर अलग-अलग अपने अन्य यूपी ट्रिपल एस सी के अभीष्ट के लिए जुड़ चुके हैं, चाहे वो लेखपाल का मेंस हो, चाहे अभी जो है वन दरोगा जो का जो मेंस हुआ था उसमें जो सिलेबस की तैयारी हमने कराई थी। फाइनल रिजल्ट अवेटेड है कई सारी चीज़ों का, लेखपाल का फाइनल रिजल्ट अवेटेड है, कई सारे लोगों का चयन हुआ था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में study for civil services के पेड ग्रुप से, आगे भी हम उम्मीद कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो भी बताया गया है उसको अच्छे से फॉलो करना ही मूल मंत्र है। आप जो है अपना दिमाग यहाँ पर कुछ दिन के लिए एटलीस्ट नहीं लगाइए, ठीक है। जो कंटेंट यहाँ पर दिया गया है और जिस हिसाब से उसको स्टडी करना है, जिस हिसाब से प्रैक्टिस करनी है, जिस हिसाब से टेस्ट सीरीज सॉल्व करना है, तो उस हिसाब से फॉलो करेंगे तभी यहाँ पर आपके मैक्सिमम चांसेस बनेंगे cut off को क्लियर करने के। अगर आपने यहाँ पर अपना दिमाग लगाया कि जो है दस जगह से पढ़ लेता हूँ, ये वाली किताब भी ले आता हूँ, फलां वाले सर कह रहे हैं कि वाली किताब पढ़ लो, ठिकाना वाले सर कह रहे हैं कि ये वाली टेस्ट सीरीज लगा लो, ये मेरा एक मित्र था उसका जो है पुलिस में चयन हुआ, ये कह रहा है ये वाली हिंदी की बुक ले आओ, तो यहाँ पर बहुत समस्या उत्पन्न होने वाली है। वैसे समय बहुत कम बचा है, ठीक है। या तो आप ये करते कि इन सभी लोगों की बात मानते हैं, आप study for civil services के पेड बैच पर ना आते। हमारे यहाँ पर जो भी मेंबर्स आते हैं, हमारा उद्देश्य होता है, हमारा मंतव्य होता है उन सभी का सिलेक्शन कराना, जिस भी उद्देश्य के लिए आप आए हैं। junior assistant के लिए आप हमारे पास आएँ कि यहाँ पर रिटन एग्जाम का आपका मेंस वाला cut off निकल जाए, तो उसके लिए जो भी जैसा बताया गया उसको वैसा ही फॉलो करना यहाँ पे अपेक्षित है सभी मेंबर्स से। जो स्ट्रैटेजी के हिसाब से बताया गया है, फोकस यहाँ पर रीडिंग पर करना है, ठीक है, रिवीजन पर करना है यहाँ पर, और डेली जो छः घंटे एटलीस्ट की जो स्ट्रैटेजी बताई गई है और जो कुछ सॉल्व करने के लिए बताया गया उसको रेगुलरली आपको रिलीजियसली फॉलो करना है, ठीक है। अंडरस्टैंडिंग पर यहाँ पर अब फोकस कम हो जाएगा धीरे धीरे हमारा, ठीक है। जो चीज़ें समझने वाली वो तो हम समझेंगे ही, लेकिन अंडरस्टैंडिंग पर अब कम फोकस रहेगा, नोट मेकिंग पर अब कम फोकस रहेगा और वीडियो देखने पर अब कम फोकस रहेगा, ठीक है। करंट अफेयर का सब कुछ आपको दे दिया गया है, पीडीएफ ही सफिशिएंट है, वीडियो देखना जरूरी इसका नहीं है। 90% कंटेंट आपको दे दिया गया है। कंप्यूटर ज्ञान में जो इनोवेशन वाला जो चीज़ें बची हैं, जो मैंने आपको बताया, जो चार चीज़ें लिखी हुई हैं, बिग डेटा प्रोसेसिंग वगैरह, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह, वो सब आपको दे दिया जाएगा और आप उससे कंप्लीट भी कर लेंगे। बहुत शॉर्ट में आपको नोट्स दिए जाएंगे। तो इस तरीके से हमारा स्ट्रेटजी वीडियो खत्म होता है। I think हमने सारे आपके सवालों के जवाब दे दिए हैं। कोई भी आपका डाउट होता है इस बीच तो आप यहाँ पर भेजिएगा।
इस पर WhatsApp में आप अपने डाउट भेजिएगा, ठीक है? ये Gyan sir का पर्सनल WhatsApp नंबर है, ठीक है? इस पर टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से आप अपने डाउट भेज सकते हैं। कोई भी आपका स्टडी मटेरियल से एसोसिएटेड डाउट है तो आप भेज सकते हैं। वैसे मैंने सारी चीज़ें ऑलमोस्ट क्लियर कर दी हैं। जो कंटेंट बचा है वो आपको दो से तीन अगस्त के बीच यहाँ पर आपको अपलोड कर दिया जाएगा, जो कंप्यूटर ज्ञान में जो दो तीन स्पेसिफिक पॉइंट बचे हैं उनके बारे में, ठीक है? WhatsApp में केवल टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से भेजिएगा, चौबीस घंटे तक आपको यहाँ पर वेट करना पड़ सकता है, ठीक है, अपना डाउट के लिए। बाकी सारी चीज़ें मैंने ऑलरेडी यहाँ पे क्लियर कर दी हैं। अब आप वीडियो नंबर टू देखिए, जिसमें पीडीएफ के बारे में बताया गया है। इसका एक्सेस केवल पेड ग्रुप मेंबर्स को मिलेगा। कौन कौन सी पीडीएफ दी गई हैं, किस किस सब्जेक्ट के लिए और किस ऑर्डर में पढ़ना है आपको, कैसे पीडीएफ को प्रिंट कर सकते हैं, ये सब वीडियो नंबर टू में आपको बताया जा रहा है।